Hello friends, आज हम NO, Not, None और NO ONE से रिलेटेड जो कंफ्यूजन होता है कि ये एक दूसरे के स्थान पर यूज़ हो सकते हैं या नहीं हो सकते, या किस सिचुएशन में हमें इनमें से कौन सा यूज़ करना चाहिए जहां डाउटफुल होता है, हम आज उस सिचुएशन को देखेंगे। हम ऐसे एग्जाम्पल्स देखेंगे जहां ये एक से अधिक सही लगते हैं। चलिए देखते हैं। ए कहता है do you like me, B जवाब देता है no I don't, I do not. Okay, तो हम क्या NO की जगह पर None या फिर NO ONE भी रख सकते हैं? नहीं रख सकते। तो इस तरीके से अगर कोई यस NO वाला क्वेश्चन कोई पूछा जाए तो उसका जवाब NO में ही देते हैं, no I don't. Okay, दूसरा क्वेश्चन, ए कहता है how many friends do you have, B कहता है None, या फिर कह सकता है I don't have any. कितने दोस्त हैं तुम्हारे? बी कहता है एक भी नहीं, यानी कोई नहीं। तो इस तरीके से None एक प्रोनाउन है जो कि फ्रेंड को रेफर कर रहा है। तो इस तरीके से None का यूज़ हम प्रोनाउन के रूप में तभी करते हैं जब जिस नाउन को वह रेफर करता है, जिस नाउन के लिए यूज़ होता है, उस नाउन का जिक्र पहले हो जाए। Okay, how many friends do you have? None, एक भी दोस्त नहीं है। या फिर I don't have any, any भी यहाँ पर एक प्रोनाउन है जो कि फ्रेंड को रेफर कर रहा है। तो इस तरीके से दो जवाब दिया जा सकता है, None या फिर I don't have any. तीसरा question, how much oil is there in the bottle? Bottle में कितना ऑयल है? None या फिर there isn't any. तो इस तरीके से हम ये देखते हैं कि ऑयल एक अनकाउंटेबल नाउन है, तो None जो होता है अनकाउंटेबल नाउन को भी रेफर कर सकता है, और ऊपर फ्रेंड्स था वो काउंटेबल नाउन था, तो None काउंटेबल नाउन को भी रेफर करता है। कुल मिला के कोई भी नाउन हो None रेफर कर सकता है, लेकिन उसका पहले जिक्र होना चाहिए। चलिए इन गैप्स को फिल करते हैं और देखते हैं कि इनमें क्या अंतर है। Okay, I am in trouble but there is no one to help me. यहाँ पर हम None का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि None का यूज़ तब करते हैं जब उसके पहले किसी नाउन का यूज़ होता है और उस नाउन को रेफर करने के लिए ही None का यूज़ करते हैं, उस नाउन के स्थान पर। लेकिन NO ONE किसी भी नाउन को रेफर नहीं कर सकता है, सेंटेंस में उपस्थित किसी भी नाउन को रेफर नहीं कर सकता, ना तो उसके पहले आए ना ही उसके बाद। ओके, NO ONE मतलब होता है नो बडी। NO ONE खुद ही एक नाउन प्रोनाउन है, क्योंकि NO ONE मीन्स कोई भी व्यक्ति होता है। तो इस तरीके से यहाँ सिर्फ और सिर्फ NO ONE सही होगा। दूसरा example, everyone is happy, not everyone is happy, क्योंकि किसी वर्ड को नेगेटिव बनाने के लिए उसके पहले Not लगाते हैं। हर कोई खुशी है, हर कोई खुश नहीं है। Not everyone is happy, not लगेगा यहाँ पर। ऐसा नहीं हो सकता कि everyone is not happy. Okay, I have friends और मनी, यहाँ पर नाउन है फ्रेंड्स और मनी, तो इसके पहले कोई ना कोई डिटर्मिनर आना चाहिए। तो इस तरीके से NO ONE तो कोई डिटर्मिनर है नहीं, None भी कोई डिटर्मिनर नहीं है। इस तरीके से हम यहाँ पर NO एक डिटर्मिनर है और NO का यूज़ करेंगे। I have no friends no money, मेरे पास कोई दोस्त या फिर कोई पैसे नहीं है। I have three friends, मेरे तीन दोस्त हैं। Is with me today, यहाँ पर क्या रखें, no one is with me today कि none is with me today. No one का यूज़ नहीं कर सकते, जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया कि इसके लिए किसी नाउन की आवश्यकता नहीं है। तो none is with me today, यहाँ पर None का यूज़ होगा, कोई नहीं है आज मेरे साथ। ओके, तीन दोस्त हैं और उनमें से कोई नहीं है आज मेरे साथ। तो None किसको रेफर कर रहा है, थ्री फ्रेंड्स में से किसी को भी। ओके, एक या एक से अधिक भी हो सकता है None का मतलब। I have three friends, अब यहाँ पर NO ONE भी नहीं होगा क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर पहले आ गया है और वैसे भी NO ONE का यूज ऑफ के साथ होता ही नहीं है। ओके, तो no one of them is with me, ये गलत है। तो क्या सही होगा, none of them is with me today. तो यहाँ पर None का यूज़ होगा। तो None का यूज़ या तो अकेले हो सकता है या फिर ऑफ और उसके बाद कोई प्लूरल नाउन या प्रोनाउन आता है। NO ONE का यूज़ अकेले होता है और उसका मतलब है कोई भी व्यक्ति। ओके, NO के बाद कोई ना कोई नाउन आता है। चलिए और भी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। He is a teacher, कोई कहता है he is a teacher not a doctor, वह टीचर है डॉक्टर नहीं। इस तरीके से हमने पहले ही बता दिया है कि Not का यूज़ किसी वर्ड को नेगेटिव बनाता है। Not a doctor, वह डॉक्टर नहीं बल्कि टीचर है। लेकिन कोई दूसरा कहता है he is no teacher, यहाँ पर NO का यूज़ होगा, Not का यूज़ नहीं होगा। जैसे कोई कहता है वो टीचर है लेकिन दूसरा कहता है वह कोई टीचर नहीं है, means he is no teacher. ऐसा नहीं कहेगा कि ही is not teacher, ये गलत है। He is no teacher means वह कोई टीचर नहीं है। मीन्स किसी के बात का विरोध करने के लिए, उसका अपोजिट बोलने के लिए यूज़ करते हैं इस तरीके से। और इसी तरह एक और यूज़ इसी प्रकार है, he is a cruel man. ए कोई व्यक्ति है कहता है he is a cruel man, B कहता है वह कोई क्रूएल मैन नहीं है। ओके, उसका विरोध करता है, means he is no cruel man, यहाँ पर NO का यूज़ होगा। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर एक डिटर्मिनर के रूप में नाउन के लिए यूज़ किया जाता है।
मैन है यहाँ पर, क्रूएल तो एडजेक्टिव है, लेकिन वो मैन के लिए आया ना, he is no cruel man. यहाँ पर Not का यूज़ नहीं होगा, he is not cruel man. हाँ, अगर अकेले कोई सेंटेंस बोला जाए कि is not a cruel man, वो सही है, पर उस सेंटेंस के विरोध में बोला जा रहा है, उसका अपोजिट, तो होना चाहिए he is no cruel man. Okay, thanks for watching.